Hello student, I am Megh Singh, your English teacher. Today I am going to teach you optative sentence and exclamatory sentence. दोनों को कवर कर लेंगे इस वीडियो में, क्योंकि जो optative है हमारा बहुत छोटा है, एक ही मान लो, एक ही रूल मान लीजिए, इसमें एक ही फैक्ट है, वो इजी है, थोड़ा सा एक्सक्लेमेटरी थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन वो भी इसमें हम कवर कर लेंगे। तो लास्ट तक देखें वीडियो को और समझें जो optative है हम लोग कहाँ यूज करते हैं और एक्सक्लेमेटरी हम कहाँ यूज करते हैं। आमतौर पर हम बहुत सारी गलतियाँ करते हैं शॉर्ट लॉन्ग आंसर लिखने में या लेटर लिखने में, वो कमियाँ हमारी ग्रामर की वजह से होती हैं। अगर हम ग्रामर को कवर कर लें तो सारी कमियाँ अपने आप ही दूर हो जाएंगी। शुरू करते हैं, optative होता क्या है। देखिए, जब ना हम भगवान से कोई प्रार्थना या रिक्वेस्ट करें, छोटी सी बात मान लीजिए, देख लीजिए, समझ लीजिए, जब भगवान से ना, हम भगवान से, गॉड से, जब हम लोग क्या करते हैं, कोई रिक्वेस्ट करते हैं, समझ में आया, कोई इच्छा करते हैं, कोई रिक्वेस्ट करते हैं, तो वहाँ हम लोग क्या, क्या करते हैं, स्टार्टिंग में लगाते हैं। अब आपका एक लॉजिक बता, बताऊँ मैं आपको। अगर शुरू में आपको मे लगा मिल रहा है और लास्ट में आपको ये साइन मिल रहा है, यहाँ पे मैं साइन भूल गया हूँ, साइन ऑफ एक्सक्लेमेटरी भूल गया हूँ लगाना, ऐसे होता है, आपको बता दूँ। जैसे मान लो कि ये आपका साइन होता है, ये वाला, ये, ठीक है, ये बिंदी आती नीचे, ये, ओके। अगर आपको ये मिल जाए ना, तो मान लीजिए आपका ये क्या है, ये आपका optative है। तो जहाँ भगवान से प्रार्थना या इच्छा जाहिर की जाए, वहाँ पर हमारा क्या optative होता है। और स्टार्टिंग में लगा होता है, गॉड लगाओ या मत लगाओ, गॉड का या ऑलमाइटी लगाना ये कोई, ये नहीं है, लेकिन हम सेंस के अकॉर्डिंग लगाते हैं। जैसे मे ऑलमाइटी ब्लेस यू, ऐसे जरूर होगा मे ब्लेस यू, ओके। तो कहीं हमें नीड होती है कि उसकी गॉड की नहीं, कहीं नहीं होती है। अब मान लो मैंने बोल दिया मे यू लिव लॉन्ग, इसमें गॉड की तो कोई चाहत नहीं पड़ी, लेकिन गॉड लगा सकते हैं तो गलत नहीं होगा हमारा। तो सेंस के अकॉर्डिंग हम देख लेंगे। तो optative में क्या है बच्चे, कि आपको समझना है कि भगवान से जहाँ हम रिक्वेस्ट या प्रार्थना या किसी को कर्ज कर रहे हो, कर्ज जानते हो, किसी को बुरा भला कह रहे हो, किसी को कोस रहे हो, जैसे कहते हैं ना may may you go to hell, तुम नर्क में जाओ, ऐसे बोलते हैं ना, तो वो हमारा कर्ज है। और रिक्वेस्ट कर, सॉरी रिक्वेस्ट नहीं करते, भगवान से इच्छा कर रहे हो, may God bless him with a son, ऐसे कहते हैं ना, भगवान उसे सन दे, कि उसे नौकरी दे, तो ये हमारा होता है optative। इसका देखो आप नोट, जो सेंटेंस है ना लास्ट में हम उसमें क्या लगाते हैं, विस्मय चिन्ह लगाते हैं। मैंने यहाँ पे मेंशन करना भूल गए थे, इसमें सेंटेंस में फुल स्टॉप लगा दिया, फुल स्टॉप नहीं आएगा। ओके, क्या आएगा आपका, ये आएगा साइन ऑफ एक्सक्लेमेटरी आएगा। ओके, ये लगा एक डंडा खींच के और नीचे इसकी बिंदी।
अब देखते हैं हमारा ये Exclamatory सेंटेंस ये, ये क्या होता है। देखिए बच्चे, होता क्या है, कुछ भी नहीं है, ये बहुत ईजी है ये भी। पहले जानो पहचान क्या है इसकी। जब ना हम अचानक ही कोई भी हमें कोई भी ऐसा कुछ, कुछ चीज़ दिखी और हमें कुछ अचानक ही मन में क्या हुआ, कुछ फीलिंग्स आई, वही हमारा क्या है, Exclamatory है। किसी भी चीज़ को देख के अचानक ही सडनली और कोई फीलिंग्स आए दिल में, मन में, वही हमारा क्या है, Exclamatory है। ये फीलिंग्स कैसी होंगी, अ, खुशी के लिए, दुख के लिए और आश्चर्य के लिए, प्रशंसा के लिए आदि के लिए। ओके, कॉमनली आपकी ये खुशी, दुख और प्रशंसा, ये सब, ये तीन चार होती हैं कॉमनली। कभी-कभी क्या आपका होता है, अ, जो आपका ना आश्चर्य होता है, इफ, अ, उससे हाउ या वाट से, वो आप बाद में बात करेंगे सेकंड पार्ट में, इसी में आगे लास्ट में बात करेंगे। तो समझ में आ गया कि Exclamatory क्या होता है, अचानक फीलिंग्स आ जाएं, किसी की फीलिंग आ जाए, दे-, किसी चीज़ को देख के फीलिंग्स आ जाएं। जैसे आप कहते हैं ना, जैसे ही हैज़, ओहो, ही हैज़, uh, रॉब्ड, उसे लूट लिया गया है, है ना। तो इस प्रकार से जैसे हुर्रा कहते हैं ना, hurrah we have won the match, ये हमें हमारी फीलिंग है खुशी के लिए। तो आगे देखते हैं इसको ना ढंग से। देखिए ये दो होते हैं, हमने यहाँ लिखा दो होते हैं। दो कौन कौन से होते हैं देखो, पहला आपका होता है, अ, जिसमें इसमें शब्द आते हैं, जिसमें आपके Exclamatory वर्ड आते हैं। Exclamatory वर्ड क्या होते हैं बच्चे, देखो जैसे मान लो आपका हुर्रा, आहा, अलास, ओहो, आहा, ये सब होते हैं ना, ये आपके क्या हैं, ये आपके Exclamatory वर्ड हैं। बेटा अगर आपके यहाँ पे ना कहीं पे भी अगर ये आ जाना आपका, तो इनके बाद तुरंत क्या आएगा आपका Exclamatory साइन तुरंत आएगा, और लास्ट में आपका क्या आएगा, हिंदी में तो आपका पूर्ण विराम आएगा, इंग्लिश में फुल स्टॉप आएगा। क्लियर ना। तो देखो एग्जाम्पल देखो, आहा वह बर्बाद हो गया। अब देखो आहा कर रहा है, करा, करा रहा है बेचारा, तो क्या है, दुख हुआ होगा। तो दुख के लिए हम क्या लगाते हैं, आहा या अलास लगाते हैं। ओके, ही हैज रुइंड, वह लुट गया या बर्बाद हो गया। ओके, और एक चीज़ और समझ लीजिए, जैसे मान लो कि मैंने बोल दिया कि ओहो हम मैच जीत गए, तो हमने अभी एग्जाम्पल लिया था कि hurrah we have won the match या फिर वी हैव पास्ड। और जैसे मान लो कि कोई किसी की हम प्रशंसा कर रहे हैं, ऐसे कहते हैं ना, जैसे मान लो कि आप किसी भी सेना के कप्तान हो, कैप्टन हो, मतलब कि आप जनरल हो और आपकी सेना अच्छा काम कर रही है, तो आप ऐसे कहोगे वेल डन, जैसे बोलोगे bravo well done, you have done well, ऐसे बोल सकते हो उनकी प्रशंसा के लिए। ओके, <clears throat> तो अब देखते हैं ना ये जो exclaim by how and what है क्या है। सेकंड, सेकंड टाइप है इसका ही Exclamatory का, ये क्या होता है।
ये ना मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि ये आपको कंफ्यूज करता है। कैसे करता है कंफ्यूज? क्योंकि आपने कभी देखा होगा कि जैसे कितना या कितनी आ जाए तो बच्चे क्या करते हैं, how much या how many put कर देते हैं बिना सोचे। क्योंकि फैक्ट क्या है कि हमें सेंटेंस को सम-, समझना है कि क्या कह रहा है। जैसे मैंने बोल दिया कि वह कितना चालाक है, अब बच्चे कॉमनली कहेंगे कि how much या how many लगा देंगे, लेकिन सोचेंगे नहीं फैक्ट क्या है। यहाँ पे कोई वो सवाल नहीं कर रहा है, वो आंसर दे रहा है, खुद खुद बोल रहा है कि वो कितना चालाक है, बता रहा है कि उसको, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा जहाँ पे आपको लगे ना कि ये कितना या कितने से कोई आश्चर्य हो रहा है, तो वहाँ पे मान लो कि आपको how much how many नहीं ल-, नहीं लगाना है। आमतौर पर हमारी जो हम लगाते हैं इंटरोगेटिव सेंटेंस में how much या how many लगाते हैं, कितना है कितने के लिए। लेकिन यहाँ पे हमें समझना है, ये चीज़ समझनी है, जब भी आपको लगे कि भाई इसमें जो आपका how many और how much तो दिखी सूट ही नहीं कर रहा है, तो मान लो आपका क्या हुआ, Exclamatory है। मान लीजिए कि आप किसी अपनी बाइक से जा रहे हैं और रास्ते में कोई आपको कोई बगीचा मिल गया, बगीचे में अच्छे से फूल खिल रहे हैं, आपका दोस्त साथ में बैठा हुआ है, आप कहोगे कितने अच्छे फूल हैं, उसे देख के, फूलों को देख के कहोगे अपने आप ही बोलोगे। तो बच्चे ये हुआ आपका एक्सक्लेम। अब कोई बच्चा है जो पढ़ने में कमज़ोर है, तुम कहेंगे जैसे कोई काम नहीं करता होगा, वर्क नहीं करता होगा, तुम कहेंगे देखो कितना मूर्ख है, तो ऐसे नहीं कहोगे how much how many, ठीक है, तो आप कहोगे how fool, understand. तो अब देखते हैं एग्जाम्पल से, पहले देखते हैं इनका फैक्ट क्या है कि कहाँ हम हाउ कहाँ वाट लगाते हैं, समझ आया गौर से देखिए। जब ना आप लोगों को, अ, जब ना आपका एडजेक्टिव के बाद हाउ का प्रयोग देखते हैं, जब आपका एडजेक्टिव के साथ में प्रोनाउन आए तो मोस्टली हम हाउ लगाते हैं। मोस्टली कह रहा हूँ, ये नहीं कि हमेशा लगाएंगे, कभी-कभी क्या है कि हमें सेंटेंस के अकॉर्डिंग, सेंस के अकॉर्डिंग लगाना पड़ता है। लेकिन ये जो फैक्ट है 99% ये काम करता है, क्योंकि जहाँ भी आपका हाउ आता है ना, वो उस-, उसके बाद क्या आता है तुम्हारा, तुरंत ही एडजेक्टिव आते हैं। उसके बाद क्या आता है तुम्हारा, <clears throat> देखिए जैसे मान लो कि मैंने ले लिया ये आपका एग्जाम्पल, और ना आपका सुन लीजिए जो आपका ना एच बी होता है उसे लास्ट में लगाते हैं, जो भी आपकी एच बी है ऐसे इस बारे में बात वाले लास्ट में आएंगे, वो जो भी आपकी एच बी है, आपकी हेल्पिंग वर्ब है। देखिए मैंने बोल दिया ऐसे, वह कितना चालाक है, वह कितनी चालाक है, तो देखा आपने how clever she is. अब आप ये देखिए इसमें लिखा है कि जब एडजेक्टिव के साथ में प्रोनाउन आए तो हम हाउ लगाते हैं, यही लगा ना, हाउ के बाद क्या आपका एडजेक्टिव है, फिर आपका प्रोनाउन है। समझ में आया कॉन्सेप्ट? देखो ऐसे बन जाएगा, बनाना चाहेंगे इसका, इसका बन जाएगा, बन जाएगा structure how plus adjective plus pronoun. Okay, तुम कितने मूर्ख हो, how fool you are होता है ना, जैसे बोलते हो how fool you are, ऐसे बोलते रहते हैं आपके बच्चे आपस में।
अब आइए what a concept पे क्या कहता है what a. जब ना आपका एडजेक्टिव के एडजेक्टिव के बाद में आपका नाउन आ जाए बच्चे, समझ में आया? मान लो कि आपका एडजेक्टिव आ गया, इसके बाद नाउन आ रहा है, तो मोस्टली आपका 99% केसेस में आपका लगेगा what a, what आ, बोलते हैं ना what a beautiful flower this is, okay. तो इस कंडीशन में मान लो कि आपका एडजेक्टिव तो आता ही आता है इसमें, इस टाइप के Exclamatory सेंटेंस में, लेकिन इसके बाद अगर आपका नाउन आ रहा है तो मोस्टली वहाँ आपका व्हाट आ आएगा, what a आएगा। देखिए एग्जाम्पल, यह तस्वीर कितनी सुंदर है। अब तस्वीर क्या आपका नाउन है? नहीं है भाई। तस्वीर क्या आपकी कौन सा नाउन है? मेटल भी मान लीजिए, कौन मान लीजिए, दोनों मान सकते हैं, लेकिन कॉमन कह लीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा। What a beautiful picture, okay, इसको ना दिस को लास्ट में आएगा दिस, ठीक है, this last में आएगा। What a beautiful picture this is, okay. जिसे मैंने बोल दिया कि आ, ये फूल कितना सुंदर है, कितना, what a beautiful flower this is. Last में आपका एच भी आना ही आना है, और ये माइंड में रखना है कि आपको ना हमेशा लास्ट में सेंटेंस के में आपको यूज करना है साइन ऑफ Exclamatory. और ना ये जो फैक्ट है ये पढ़ लेना दोबारा एक दो एक बार और ढंग से, ओके। फिर भी कोई डाउट मन में रह गया हो तो बेटा बता दीजिएगा, ओके। मैं उसको जो भी डाउट तुम्हारे यहाँ तुम्हारे मन में चल रहा होगा ना उसे मैं बता दूंगा क्लियर करके, ओके। और एक और मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि जितना भी आपने तक ग्रामर पढ़ा है ना उसको एक बार और रिवाइज करें और शुरू से करें, शुरू से लास्ट तक जाएं। जैसे मान लो कि हम लोग, हम लोगों ने पहले पार्ट ऑफ स्पीच पढ़ लिए, उनके बाद हमने एग्जाम का यूज पढ़ा, टेंसेज पढ़ लिए, धीरे धीरे करके कवर करो। और लास्ट में जब आप लोग ना पूरी ग्रामर कर लोगे, नॉर्मल जो ग्रामर टॉपिक दे रखे हैं उनको कर लोगे, तो आपकी जो इंग्लिश में पकड़ अपने आप बन जाएगी अच्छी। ये मेरे, मेरा, मेरा, मेरा प्रॉमिस है आपके लिए। और बेटा आप लोगों को अच्छा बनना है इंग्लिश में तो you have to, uh, know more about grammar, ये तो फैक्ट है, करना ही पड़ेगा, नहीं तो आप लोग वही है, uh, मार्क्स तो आएंगे लेकिन वो इतना नहीं आएंगे आप चाहते हैं, और आगे जाके फिर आप पछताएंगे, आप बोल नहीं पाएंगे इंग्लिश, आप ढंग से आप लिख नहीं पाएंगे आप, ओके। तो इसलिए मैं आपसे, आपसे बार-बार कहता हूँ कि आप ग्रामर पे अपना कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन करिए, ठीक है। Thank you.